Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे हम लोग आज के इस वीडियो में crypto Market की जितनी भी बड़ी न्यूज़ है अभी के टाइम में फ़िलहाल में मार्केट में, उसे फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले शुरू करते हैं हम लोग फियर एंड ग्रीड इंडेक्स से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर बात करें मार्केट के सेंटीमेंट के, तो फ्रेंड्स यहाँ पे ग्यारह पर आपको मीटर देखने को मिल रहा है, जिससे कि मार्केट का जो माहौल है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीमली फियर है मार्केट में और बहुत ही ज़्यादा पैनिक का माहौल है, जो कि आम बात है। जैसा कि मार्केट का कंडीशन पिछले दो तीन दिनों में हुआ है तो ऐसा तो होना ही था। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग चलते हैं कॉइन मार्केट कैप पे। ओवरऑल मार्केट कैप देखेंगे अभी के टाइम पर मार्केट में कितनी परसेंट की गिरावट चल रही है कल के कंपैरिजन में, वो देखेंगे। और उसके बाद से फ्रेंड्स मार्केट में जितनी भी न्यूज होगी, जो मेजर न्यूज होगी, उसे हम लोग कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स बात करें अगर ओवरऑल मार्केट कैप की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको 1.61 ट्रिलियन के आसपास में जो ओवरऑल मार्केट कैप है पूरे cryptocurrency Market की, वो देखने को मिल रही है। बात करें फिलहाल के टाइम में गिरावट की, तो फ्रेंड्स ये चार पॉइंट दो जीरो परसेंट की देखने को मिल रही है। तो चलो फ्रेंड्स अगर नीचे में अगर मैं स्क्रॉल करके आप दिखाऊं तो लगभग सारा मार्केट डाउन ही दिखने वाला है। तो चलो एक बार एक नज़र डाल लेते हैं, उसके बाद से जितनी भी मेजर न्यूज़ है सब उसे हम लोग देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से आपको ये टीथर देखने को मिल रहा है, जो कि एक स्टेबल कॉइन है, और इसका ग्रीन होने का मतलब यही होता है कि जैसे कि आज के दिन टीथर जो है इसका मतलब सेल से ज़्यादा इसको लोग बाई कर रहे हैं, क्योंकि पहले से जिसके पास है वो सेल किए होंगे थोड़ा बहुत, लेकिन मैक्सिमम लोग इसको और ज़्यादा बाई कर रहे हैं। तो इस तरह से ये ग्रीन देखने को मिलती है। कभी भी मार्केट रेट होती है तो आपको स्टेबल कॉइन जो है वो ज़्यादातर चांस है, मतलब 99% मान लो, वो ग्रीन ही देखने को मिलती है। जैसे कि आप यहाँ भी अगर देखो इसे, तो ये भी आपको ग्रीन देखने को मिल रही है। साथ ही साथ फ्रेंड्स अगर मार्केट इसी रेंज में स्टेबिलिटी दिखा देता है, इससे नीचे अब नहीं जाता है, तो धीरे धीरे अब कुछ अल्ट कॉइन होंगे और बिट कॉइन भी है, वो भी कुछ समय बाद आपको ग्रीन में देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो भी परसेंटेज वाइज दिखाया जाता है वो रिसेंट टाइम से दिखाया जाता है। मतलब अभी के टाइम में अगर मार्केट में इतने परसेंट की गिरावट है तो ये किस टाइम से कंपेयर किया जा रहा है, तो कल सुबह के 11 बजे जो मार्केट में प्राइस थी उससे कंपेयर किया जा रहा है। तो इस तरह से फ्रेंड्स से कंपेरिजन चलता है। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग चलते हैं मार्केट की न्यूज़ की तरफ और उसे हम लोग एक एक करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो न्यूज़ देखने को मिल रही है ये एक पॉजिटिव न्यूज़ के तौर पे है। और यहाँ पे अगर बात करें तो ये न्यूज़ है friends, Union Bank of Philippines to offer crypto trading and custodial services. तो फ्रेंड्स ये पॉजिटिव न्यूज़ क्यों है, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो जो यूनियन बैंक है जो फिलीपींस का, वो यहाँ पे crypto ट्रेडिंग ऑफर कर रहा है, खुद बैंक होके ऑफर कर रहा है, तो इसलिए एक पॉजिटिव न्यूज़ है। और अगर इसे हम लोग ओपन करके डिटेल में थोड़ा पढ़ें तो वहाँ पे और भी कुछ पॉइंट्स होंगे जो कि निकल के आएंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है कि जो ये आपको यूनियन बैंक है यह फिलीपींस का one of the largest bank है, मतलब कि उनके बड़े बैंकों में से एक बैंक माना जाता है। और वहीं पे इसका जो launch crypto currency trading service को जो लॉन्चिंग का बात है, तो ये बार बार रिपोर्टेडली मतलब होता है कि जैसे कि बड़े पैमाने पे इस खबर को देखा जा रहा है, हम निकलते हुए आ रही है खबर जो है।
उसके अलावा it's a way to future proof our banking business. और ये किसका कहना है, तो यूनियन बैंक एग्जीक्यूटिव का ये कहना है कि जो ये crypto करेंसी है या फिर जो फ्यूचर प्रूफ है, मतलब इनका मानना है कि जो ब्लॉकचेन वगैरह ये जो टेक्नोलॉजी है ये एक तौर पे इनका फ्यूचर के तौर पे जो भी बैंकिंग का आपको पर्सपेक्टिव से काम होती है उसमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। और थोड़ा सा नीचे अगर हम लोग डिटेल में फ्रेंड्स बात करें तो और भी कुछ पॉइंट जो है वो निकल के आ जाएगी। तो चलो एक बार फ्रेंड्स जल्दी से देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कहना है कि जो यहाँ पे head of the banks blockchain and application programming interface group है, तो इनका ये मानना है कि जो एक से दो परसेंट वहाँ के जो पॉपुलेशन है उन्होंने अपना पर्सनल एसेट्स जो है ना वो crypto करेंसी में रखा है, लाइक बिटकॉइन, मतलब बिटकॉइन एग्जांपल के तौर पर दिया गया, इसी तरह से अदर कॉइन में भी उन्होंने रखा है एक से दो परसेंट जो उनका पर्सनल एसेट्स है। लेकिन इनका ये कहना है कि मार्केट अगर स्टेबल रहता है तो जो ये होल्डिंग है ना ये आने वाले पाँच सालों में three to five percent increase हो सकती है। मतलब जैसे कि वोलेटाइल मार्केट है, आए दिन अप्स एंड डाउन देखने को मिलती है और काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल है, तो अगर मार्केट थोड़ा बहुत स्टेबल रहता है तो जो इन्वेस्टर हैं जिनके पास अभी एक से दो परसेंट मतलब ये रेशियो इन्होंने एक बताया पॉपुलेशन से, तो ये तीन से पाँच परसेंट में कन्वर्ट हो जाएंगे आने वाले पाँच सालों में। तो फ्रेंड्स वहीं पे अगर बात करें तो अब नीचे और कुछ देख लेते हैं, अगर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें से निकल कर आ जाए तो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से एक चीज़ और यहाँ पे कही गई, the the bank first announce that it was piloting a crypto custody service in August last year. तो पिछले साल भी जो ये बैंक थी इसने बोली बोला हुआ था कि जो ये crypto कस्टडी इस पायलट मतलब ट्रायल वगैरह जो इनका करना था, पिछले साल अगस्त में इन्होंने ये बात कही थी। और ये पहला जो बैंक है वहाँ का फिलीपाइंस का जो कि crypto को जो है एक्सेप्ट करने जा रहा है, अडॉप्ट करने जा रहा है crypto करेंसी के ब्लॉकचेन वगैरह को फैसिलिटी को, और उस तरह से अपना जो कस्टमर को है वो प्रोवाइड करने के मूड में है। तो चलो फ्रेंड्स साथ ही साथ और जो अदर न्यूज है, जो अदर पॉजिटिव या निगेटिव न्यूज है उसे भी हम लोग देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये वाली अगर न्यूज़ की बात करें तो फ्रेंड्स ये न्यूज़ एलन मस्क और ट्विटर से लिंक है। तो इसमें फ्रेंड्स एलन मस्क ने क्या क्या कहा है कि इन्होंने ट्विटर को क्रिटिसाइज किया है और इनका ये मतलब ये ऐसा कदम क्यों इन्होंने उठाया। तो बात यहाँ पे है फ्रेंड्स कि एनएफटी एक प्रोफाइल पिक के साथ लिंक करके ट्विटर यूज कर दिया, जिससे इनका मानना है कि जो बॉटर है या जो स्पैमर है वो तो हमेशा मौके के तलाश में रहते हैं और उस तरह से वो मौका उठा सकते हैं, थ्रेट के तौर पे काम कर सकते हैं। और इनका मानना है कि इस तरह से एनएफटी के साथ मेरा प्रोफाइल पिक्चर लिंक करके ऐसा काम वगैरह ना करे, जिसके लिए इन्होंने ट्विटर को क्रिटिसाइज़ किया हुआ है। और क्या बोला है तो थोड़ा सा देखेंगे, ज़्यादा नहीं क्योंकि बस ऊपर ऊपर ये न्यूज़ है जो कि इतना से ही क्लियर हो जाता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हो जैसा कि मैंने बोला कि टेस्ला एलोन मस्क, और यहाँ पे फिर से फ्राइडे को इन्होंने ट्वीट किया था regarding its new fungible token profile picture service. तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने बोला एनएफटी प्रोफाइल पिक्चर सर्विस जो ट्विटर ने स्प्रेड किया थोड़ा बहुत, उस कारण से इन्होंने ट्विटर को बोला है दिस इज एनोइंग, इनको इस बात से चिढ़ हुई है। और इसके रिगार्डिंग अगर आपको और थोड़ा सा जानना है तो चलो थोड़ा सा हम लोग नीचे अगर करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो इन्होंने ट्वीट किया था, यहाँ पे देख सकते हो दिस इज एनोइंग करके, और यहाँ पे ये आपको दिख रहा है introducing N F T profile picture. तो इनका एक तरह का प्रोजेक्ट वगैरह मान लो जो भी है, इसको और डिटेल्स में भी आप पढ़ सकते हो, बट मुझे यहाँ पे आपको इसको बहुत ज़्यादा डिटेल में बताना नहीं है, मैं क्योंकि अदर न्यूज़ भी कवर करनी है, तो मैंने इसको बस बता दिया ऊपर ऊपर में। तो चलो फ्रेंड्स बाकी न्यूज़ को हम लोग जल्दी से देखते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने बोला कि पॉजिटिव न्यूज़ निगेटिव न्यूज़ आए दिन आती रहती है, तो फर्स्ट न्यूज़ जो थी फिलीपींस वाली वो भी पॉजिटिव न्यूज़ थी। सेकेंड न्यूज़ देखो तो सेकेंड न्यूज़ ना ही आप निगेटिव बोल सकते हो ना ही पॉजिटिव बोल सकते हो, वो एक तरह का कभी ट्विटर किसी अदर पर्सन को क्रिटिसाइज करता है किसी मतलब टर्म्स को लेकर, तो यहाँ पे एलोन मस्क ने ट्विटर को क्रिटिसाइज किया है, तो ये सब अलग चीज़ है। लेकिन ये जो है अभी न्यूज़ आपको एल सल्वाडोर वाली जो दिख रही है, ये फिर से आपको पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि आपको पता है कि एल सल्वाडोर के जो प्रेसिडेंट है वो आए दिन जब भी crypto Market में जब आ, मतलब मौका मिलता है, जब भी डीप में आती है बिटकॉइन तो वो बाई करते हैं। तो यहाँ पे फिर से उन्होंने ऐसा मौका का फ़ायदा उठाया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि 410 बिटकॉइन को उन्होंने बाई किया है, कब? तो लोवेस्ट लेवल इन मंथ। तो इस न्यूज़ को भी मुझे नहीं लगता डिटेल्स पढ़ने की जरूरत है, लेकिन एक दफ़ा पढ़ेंगे सिर्फ इसलिए कि इन यहाँ पे पता चल जाता है कि इनके पोर्टफोलियो में जो बिटकॉइन है वो अब कितना हो चुका है, क्योंकि ये जब जब बाई करते हैं तो वो बढ़ते जा रहा है इनका नंबर। तो चलो थोड़ा सा देख लेते हैं, उसके बाद से बाकी न्यूज़ को है फिर उससे भी कवर करेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने बोला कि अगर हम लोग इस न्यूज़ को ओपन करेंगे तो पोर्टफोलियो का डिटेल्स पता चल जाएगा कि टोटल बिटकॉइन कितनी हो चुकी। तो वही हुआ फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो कि इन्होंने ये कब बात कही, तो प्रेसिडेंट नईब बुकेले इन्होंने कहा फ्राइडे को कि his country has purchased 410 more bitcoins, 410 इन्होंने और बिटकॉइन को खरीदा है। और अब जो इनके गवर्नमेंट के पास टोटल जो बिटकॉइन हो चुकी है वो फ्रेंड्स हो गई है 1801 बिटकॉइन। तो फ्रेंड्स इस बार इन्होंने ज़बरदस्त बाइंग की है। ऐसे तो बीच में भी इन्होंने बाई किया था दिसंबर के टाइम में, लेकिन उस टाइम इन्होंने हल्का फुल्का अमाउंट में बाई किया था, सौ डेढ़ सौ के लपेट में बाई किया था। लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हो 410 के रेंज में इन्होंने बाई किया, क्योंकि बहुत ही कम प्राइस पे इनको इस बार बीटीसी मिली है। और ये जो रेंज बीटीसी इस बार बनाया है लगभग छः मंथ बाद जो जिस लेवल पे पहुंचा है बीटीसी, ऐसा बार बार मौका किसी को भी नहीं मिलेगा। तो चलो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हम लोग अगले न्यूज़ की तरफ। तो फ्रेंड्स ये वाली न्यूज़ भी जो है एल सल्वाडोर से ही है। तो यहाँ पे देख सकते हो El Salvador plans to offer crypto loans to small scale entrepreneurs. तो फ्रेंड्स जितने भी स्मॉल स्केल के जो नए नए स्टार्टअप करते हैं या जो नए नए जो बिजनेस सेटअप करते हैं, जो नए नए इंटरप्रेन्योर्स हैं, उनके लिए जो एल सल्वाडोर है वो क्या प्लान कर रहा है, तो उनको crypto लोन करने की प्लान कर रहा है। जैसे कि मनी लोन जो भी हम लोग के साइड में मनी लोन होता है, तो उसी तरह से वहाँ पे फ्रेंड्स वो crypto को लोन के तौर पे देने का प्लानिंग हो रहा है। तो ये फ्रेंड्स फिर से एल सल्वाडोर की तरफ से ये एक और पॉजिटिव न्यूज़ थी, जो कि आपको पता है कि अदर कंट्रीज से भले कैसे कैसे भी न्यूज आ जाए, लेकिन एल सल्वाडोर से कभी भी, जब से एल सल्वाडोर ने मतलब अपना ये crypto को, बिटकॉइन को लीगल टेंडर वहाँ पे बना दिया है, तब से वहाँ से सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव ही न्यूज़ आने को मिलती है। तो फ्रेंड्स ये वाली मुझे लगता है आखिरी न्यूज़ थी अभी तक की, जितनी भी मार्केट में मेजर अपडेट्स थी लगभग मैंने सबको कवर कर दिया। एक क्विक रिव्यू कर लेते हैं। तो El Salvador four ten bitcoin buy किया, El Salvador crypto loan offer करने वाला है। उसके अलावा फ्रेंड्स देखा जाए तो आपको ये जो है एलन मस्क, इन्होंने ट्विटर को क्रिटिसाइज़ किया जो N F T profile picture service है उसको लेकर। उसके बाद से फ्रेंड्स जो सबसे ऊपर वाली न्यूज़ थी जो फिलीपींस से थी, वहाँ पे क्या है तो वहाँ का जो यूनियन बैंक है, जो one of the largest bank है, वो crypto करेंसी का जो सर्विस है वो प्रोवाइड करने के मूड में, और साथ ही साथ वो वहाँ का सबसे बड़ा और सबसे पहला बैंक होने जा रहा है जो crypto को अडॉप्ट करने जा रहा है। तो चलो फ्रेंड्स इस तरह से जितनी भी न्यूज़ थी मैंने अच्छे से समझाने की पूरी कोशिश की अपनी तरफ से। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो, ताकि इसी तरह से मार्केट से रिलेटेड जितने भी अपडेट्स हैं फ्रेंड्स सबको सब आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अपने नेक्स्ट वीडियो में।